जैशरी महांकाल, जैशरी महांकाल दोसब सभी का आपके अपने चैनल में आपका एक बार फिर से बहुत स्वागत और आपका बहुत बहुत आपारे गीता के द्वारा बताए गए वो संकेत साथ कि हमारे जीवन में अच्छे दिन आने से पहले हमें ये साथ संकेत मिलते हैं ये साथ संकेत कौन से हैं कैसे हैं इन सभी पर इस 3 मिनिट 18 सेकंड के वीडियो में हम बात करेंगे और इससे जानने के बाद आप ये जान पाएंगे कि आपके जीवन में अच्छे दिन, अच्छे चंड, अच्छे पल आप ज़्यादा दूर नहीं है तो ये वीडियो बहुत जादा महत्पून है, मुझे आप बहुत दिनों से कमेंट्स कर रहे थे पंडी जी आप स्विशे पर एक अलग से वीडियो बनाएं, मैंनों सुचा आपके लिए एक अलग से वीडियो बनाया जाएं और ये वीडियो मनाने का मकसद सिर्फ यही है कि आपको सहीं और सकारात्म जानकरी प्रदान की जाएं दोस्तों अगर आप अपने जीवन में अभी कोई तकलीफ या परिशानी से गुजर रहे हैं, तो स्क्रीन कूपर नमबर चली रहे हैं, आप वोट्सप पर अपॉन्मेंट ले, अपॉन्मेंट लेकर मुझसे बात कर सकते हैं, उसका फीस लागो है दोस्तों, जोतिश परामर साब महा से प्राप्त कर सकते हैं, जैसे कि गीता में वर्णीत आपको एक शब्द पता होगा या एक वाट के हमेशा पता होता है, कर्म करो फल की चीनता मत करो, लेकिन हम इस वक्त और इस दुनिया में जो है, वो कर्म पर कम ध्यान देते हैं, और फल पर जादा ध्यान देते हैं, त पाइसा कर लो और हम वैसा करते जाते हैं और बस बैसिक चलते जाते हैं और चीजों पर चलना शुरू हो जाते हैं तो सबसे बहला संक्य तो तो कि आप समझ जाएगा, कि आपके आने वाले जो दिन हैं, आने वाले पल हैं, वो अच्छे हैं, क्योंकि इस गलती का और इस कर्म के दोशी हम स्वयम होंगे, नर कि हम किसी अन्य के मार्ग दर्शन में चलें, मार्ग दर्शन होना चाहिए, लेकिन ये युग में मार्ग दर रचान होती है वह हमेशा आफ से नीश्वारत भाव से जूरते हैं उनका भाव आपसे कोई मतलब भी नहीं होना चाहिए अने था ने तो मतलब का भाव हुआ आप दुख्य हो गए वह दूख्य हो गए तो दूसरा संकेत ही हमेशा समझना तीसरा संकेत है सपनों में मंदिरों के दर्शन होना मैं हमेशा ये बात कहता हूं कि सपनों में पुराने मंदीरों के दर्शन होना कहीं न कहीं बहुत बड़े सकारत्मक परिवलतन की और हम आके बढ़ रहे हैं चोथी बात है कि हमारे जो पूरवज है जिनके साथ हमने बच्पन में देखे हैं, खेले हैं, बड़े हुएं, अगर वो पूरवज हमारे सपनों में आते हैं, तो पहली बात तो उनका आशिरवाद हैं, इसे पितर दोश के और आप बिल्कुल न समझे कि हमेरे पितर दोश है तो इस तरह कर सपने आते हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं है, अगर वो पूरवज आपके सपने में आ रहे हैं, तो समझ जाएगर कि आपके आने वाले दिन उनका आशिरवाद है, और उनकी करपा से आपके आने वाले जो दिन हैं, वो पोजिटिव और सकारात्मा खोड़ सकते ह पाचवाज जीज होता है, सपने में कहीं बार शिूलिंग के दर्शन होना, अगर शिूलिंग के दर्शन होते हैं, तो ये भी एक सूप संकेत है, जिसे की आपके जीवन में सकारातमा परिवरतान आने वाला है, तो इसके अलावा दोस्तों है, अपनी मा के दर्शन करना, बहुती सा काराक्मक चीजे हैं अच्छे दीन आनों को ये तो अगर अच्छा लगो तो लाइक करें शेयर करें रिकमेंट्स करें उम्हें मस्च जवाएं